Hello dosto, आ गए हैं एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक सॉफ्टवेयर के बारे में, जिस सॉफ्टवेयर का यूज करके आप english ko hindi में और hindi ko english में ट्रांसलेट कर सकते हो, वो भी बिना किसी इंटरनेट कनेक्शन के। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को like share comments ज़रूर करना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन बटन भी दबा देना ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहें। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमें एक सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होगी। मैं उस सॉफ्टवेयर का लिंक अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वहाँ पे क्लिक करके उस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इंस्टॉल वो डाउनलोड करने के बाद में आप उसको इंस्टॉल कर लीजिएगा अपनी पीसी में। इंस्टॉल करने के बाद में हम उस सॉफ्टवेयर को ओपन करते हैं। तो मैं यहाँ पे ओपन करके दिखा देता हूँ आपको सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर कुछ इस तरह खुलेगा दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे कुछ सॉफ्टवेयर आप, आप जब फर्स्ट बार इस सॉफ्टवेयर को ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे फर्स्ट इंटरफेस आपके सामने कुछ ऐसा ही आएगा, आएगा। तो यहाँ पे फोनेटिक और देवनागरी दो भाषा दी हुई है यहाँ पे दो। तो आप यहाँ पे नीचे कीबोर्ड देख सकते हो, यहाँ पे हिंदी का कीबोर्ड दिया हुआ है और नीचे ये ऊपर की मात्राएं दी हुई है। तो दोस्तों यहाँ पे आप हिंदी में टाइप करके कोई शब्द यहाँ पे लिख सकते हो हिंदी में और उसको यहाँ पे english में ट्रांसलेट कर सकते हो। तो जैसे मैं यहाँ पे लिख के देखता हूँ, तो मैंने यहाँ पे दोस्तों लड़का लिख दिया है यहाँ पे। अब आपको यहाँ पे लड़का देखना है कि कहाँ पे है लड़का, तो यहाँ पे ये रहा लड़का, तो हमें इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे ये लड़का, लड़का का मतलब बॉय, बॉय मीन्स लड़का। तो यहाँ पे ये इसका ये हमने हिंदी में लिखा था और ये english में ट्रांसलेट होकर आ गया है। तो आप हिंदी में यहाँ पे टाइप करके उसको english में ट्रांसलेट कर सकते हो। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे ऊपर आपको दो ऑप्शन मिल रहे होंगे, एक तो प्लस आइकन और उसके बाद में english to Y english to Hindi का ऑप्शन मिल रहा होगा। तो यहाँ पे हमें पहले प्लस आइकन पे देख लेते हैं क्या है। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आप किसी शब्द को यहाँ पे सेव कर सकते हो, उस उस डिक्शनरी में जोड़ सकते हो। तो यहाँ पे जैसे मैं मान लो हिंदी में लिखता हूँ लड़का और उसके बाद में अंग्रेजी में इसका लिख देता हूँ मतलब बॉय। तो लड़का, लड़के का मतलब वो लड़के को हम english में बॉय कहते हैं, तो मैंने ये दोनों लिख दिए। उसके बाद में यहाँ पे हम उसको सेव कर देंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ लड़का।
तो यहाँ पे मैंने लड़का लिख दिया है। अब उसके बाद मैं इसकी english लिख देता हूँ। यहाँ पे मैंने english लिख दी है, लिख दिया हूँ। उसके बाद में आप शब्द संख्या यहाँ पे देख लीजिए, nine seven nine six four, ये संख्या याद रखिए। इसमें अब हम इस शब्द को जोड़ेंगे। तो यहाँ पे हम सेव पे क्लिक करेंगे। अब हमें वापस वहीं पे चलना है प्लस आइकन पे। देखिए nine seven nine six five आ गया दोस्तों। ठीक है, तो अब हम इसमें एक और शब्द जोड़ेंगे। इसमें हम एक और शब्द जोड़ेंगे, तो हम इसमें जोड़ेंगे, इसमें हमने लड़की लिख दिया। अब इसका नाम, इसको हम english में क्या कहेंगे, जी I R L, girl कहेंगे। तो हम इसको सेव कर देते हैं। सत्तानवे नौ सौ पैंसठ है दोस्तों शब्द की संख्या। अब हम यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देंगे। फिर हम प्लस, प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों नौ सौ छियासठ हो गई। जितनी आप जोड़ते जाओगे उतने यहाँ पे सेव करते जाओगे उतने यहाँ पे जुड़ते जाएंगे। तो उसके बाद में दोस्तों अगला ऑप्शन है हमारा hindi to english. अब हमें इस पर क्लिक करना है। hindi to english में दोस्तों आप कुछ भी english में टाइप करो वो hindi में यहाँ पे आपके सामने ट्रांसलेट होकर आ जाएगा। तो मैं यहाँ पे, अ, टाइप करता हूँ B O Y, B O Y लिख दिया मैंने। और यहाँ पे हम इसको इस पर क्लिक करेंगे, नीचे सर्च बार में ये आगे देखिए, देखिए दोस्तों यहाँ पे आ गया बॉय। इस पर क्लिक करेंगे तो ये लड़-, ये लड़का ट्रांसलेट होकर आ गया है। उसके बाद में हम कुछ और टाइप करते हैं, जैसे जी I R L. तो यहाँ पे जी I R L type कर दिया, नीचे आ गया जी I R L. तो हमें इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों लड़की, बालिका, कन्या, ये hindi में टाइप होकर, hindi में ट्रांसलेट होकर आ गया है। तो इसके नीचे कुछ और भी हैं दोस्तों शब्द जो जी से स्टार्ट होते हैं। तो आप कुछ भी यहाँ पे टाइप करो english में, वो यहाँ पे hindi में, अ, ट्रांसलेट होकर आ जाएगा। I hope दोस्तों आपको ये video बहुत अच्छा लगा होगा। video अच्छा लगा है तो प्लीज़ video को like share comments ज़रूर करें। और स-, अगर आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन बटन भी दबा दें ताकि मेरे आने वाली video को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलते रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले video में नए टिप्स नए ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।